ट्रम्प दोबारा बाजी मारेंगे या जो बेडन बनेंगे अमेरिका के सर्ताज। शर्बाजार में मंदी का महौल रह सकता है। चोकि आशंका जताई जा रही है कि अगर कोई नया राश्पती बनेगा तो टैक्स की दर को बढ़ाया जा सकता है। जिससे कारोबारियों के मुनाफिप पर असर होगा। वैसे देखा जाए तो भारत के फंडामेंटल भवेस्ट के लिए काफी मजबूत है। ऐसे में भारती शर्बाजार में पैसा आगे बनेगा ही बनेगा। सिर्फ अमेरिकी चुनाओ को देखते हुए सिर्बाजार में दाउन लगाना सही नहीं होगा। माना ये भी जा रहा है कि ट्रम्प चीते या फिर बिड़न अमेरिका के साथ अच्छे रिस्ते जारी रहेंगे। इसके पीछे बड़ी वज़ा है चीन। अमेरिका को चीन से मुकाबला करने के लिए हर हाल में भारत के साथ की जरूरत है। यही वज़ा है कि अमेरिका और भारत के रिस्ते आगे भी मजबूत रहेंगे। राश्पती कोई भी हो। वै कर सबसे ज़्यादा असर भारत पर होगा, क्योंकि अमेरिका साल में जितने H1B वीजा जारी करता है, उनमें से 70-20 थी वीजा भारतियों को दिये जाते हैं, ट्रम्प की वीजा नीतियों का सबसे ज़्यादा नुकसान भारत को होगा, जो वेडन का इस संबंद में उनका रव सी होती है, तो चीन और अमेरिका के बीच ट्रेडवार जारी रह सकता है, ट्रेडवार का ज़्यादा भारत को हुआ है, कई बड़ी कमपनिया चीन को छोड़कर भारत में निवेश कर रहे हैं, यानि ट्रम्प के आने से भारत की मनुफ्यक्शन सेक्टर को फाइदा हो सकता है, कुल मलाकर ये कहा जा सकता है कि ट्रम्प जीते या फिर बिड़न भारत पर ज्यादा असर नहीं होने वाला है, हाना कि थोड़े समय के लिए शेयर बाजार पर जरूर असर दिख सकता है